इस वीडियो में 5 most common mistakes मैं आपको बताऊंगा जो maximum students करते हैं और जिनकी वज़े से उनके marks गिरते हैं उनके marks कम होते हैं तो यह पांच mistakes जरूर avoid करेगा चाहे आपका कोई भी पेपर हो जनरली अगर आप बात करोगे पेपर के टाइम पर तो यह पांच आपकी mistakes होती ही है पहला 15-minute question paper reading time आप लोग क्या expect करते हो कि 15-minute में हम पूरा का पूरा question पढ़ लें गलत तो आपको पढ़ने की जरूरती नहीं है तो आपको बात में आराम से उसको अच्छे से पढ़ सकते हो तो डेफिनेटली आपको पता है क्या करना चाहिए कि आपको question number 2 से लेकर question number 5 तक क कि जो series है उस series के questions को आपको पढ़के identify करना है कि मुझे कौनसा question छोड़ना है choice में क्योंकि आम तर पर देखा गया कि जो question number 6 है वो most easy question होता है वो approachable होता है तो 15-minute आप ये बत तोचो कि अर्यार मुझे पूरा paper पढ़ना है ताकि मैं decide कर लूँ कि मुझे करना है कि नहीं कर क्या होता है ये सोच के जाते कि पूरा paper करके आऊं और या तो हम एक provision create नहीं करके जाते कि यार अगर मानलो कल को पूरा paper हुआ तो भी regret नहीं होना चाहिए ये provision create करके जाना देखो हर paper का length अलग-अलग होता है अगर आप घर से ये सोच के निकलोगे कि हाँ ठीक है तीन घं करके आऊ उससे फार बेटर है कि अगर आप 70 marks का solid paper attempt करके आऊ और बाकी 30 mark में से आप कम से कम 15 mark का बले उपर उपर से करके आऊ तो बहुत ज्यादा better situation है comparatively जहां आप 100 marks का पूरा paper attempt करने के चक्कर में आपने कोई भी question दंक से नहीं किया तो ये thought process से बिलकुल मत जाना कि आ को 80 marks का attempt करना है जिसमें 70 marks का मुझे बहुत अच्छे से solid attempt करना है तीसरी चीज़ overwriting and striking and formatting यहां पर बच्चे के कम से कम 10 mark कट सकते हैं formating की बात करें जैसे accounts के paper होते हैं तो हम जब भी balance sheet बनाते हैं तो company का नाम आना चाहिए for the year and date या as on that date फिर उसके बाद balance sheet के particular amount debit credit वगेरा वगेरा यह formating पर आपको ध्यान देना पड़ेगा इसमें कुछ marks कटते हैं दूसरी चीज कई बार मैंने exam copies देखी है रिजल्ट के बाद मुझे कई सारी answer sheets आती है जिसमें बहुत सारी kata piti overwriting रहती है और उन वजह से आपके marks actual में कटते हैं हो सके तो इसलिए आप कोशिश करके वह वाले papers वह वाले questions रिटेम करना जिसमें at least starting के कम जगम 10-15 पेश तक आपकी overwriting ना हो यह ध्यान रखना उसके बाद do not start with 15-20 mark का single question आम तोर पर जितने भी practical subject से जैसे FR हुआ, accounts हुआ, advance accounts हुआ, और भी practical subject हुआ, हम गलती यह करते हैं कि जो पहला question होता है या फिर ऐसा कोई question होता है, जो 15-20 mark का single question है, जैसे business combination, consolidation का question आ गया, या amel commission का आ गया, internal reconstruction का आ गया, तो 15-20 mark का single question सबसे पहले आप वहाँ से start मत करो, क्योंकि आप जब start करते हो paper, तो आपकी writing थोड़ी सी slow होती है, तो ऐसी case में कोशिश करके question number 6 पहले try करो, क्योंकि question number 6 आ बाकी बचे हुए question number जितने भी है, जहां पर आपके A, B, A, B, C, ऐसे option है, वहाँ से शुरू करो, 15-20 mark का single question आता है, उससे start मत करना नहीं, तो आपका time बहुत waste होगा, last but not the least, जो आपको पता है, बट उसके बाद भी आप कहीं नहीं करते हो, once your paper is done, forget everything about that paper, अब आपका focus होन यह सोचने में waste कर देते हो, कि अर्यार मुझा paper ऐसा रहा, वैसा रहा, दोस्तों से बात करते हो, इसमें बिलकुल भी आपका फायदा नहीं होने वाला है, तो इन 5 mistakes को जरूर avoid करना, चाहे आपका कोई भी paper हो, जिससे आपके marks कहीं न कहीं बढ़ सकते हैं, ठीक है, बाकी मै आपको बता दू कि description में, जो भी बहुत important चीज़े है, FR accounts, advance accounts के लिए, चाहे वो most important questions की list हो, master problems की list हो, PDF files हो, और playlist हो, पूरे revision videos की, वो सब आपको description में मिल जाएगा, एक जगह पर मिल जाएगा, उसको जरूर एक बार देखके जाना, आपको बहुत मजा आएगा, और बहुत परकनी पड़ता, all the very best, God bless you.